बीजेपी विधायक हरिभूषण ठाकुर ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। उनका कहना है कि मुस्लिम अब अल्पसंख्यक नहीं है, उनसे अल्पसंख्यक का दर्जा छीन लिया जाए। वो इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने मतदान का हक भी छीनने की मांग की। इनके बयान पर विरोधी दलों ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। bjp MLA के विवादित बोल, बचौल बोले छीना जाए अल्पसंख्यक दर्जा। बीजेपी विधायक हरिभूषण बचौल ने अपने बयान से फिर से सियासत सुलगा दी है। इनका कहना है अल्पसंख्यक शब्द संविधान का अपमान है, अल्पसंख्यक दर्जा छीना जाना चाहिए। यहां तक कि उन्होंने मतदान का हक छीनने की भी मांग उठाई है।
और उनको जनसंख्या के हिसाब से आप छोड़ रहे हैं, जनसंख्या के हिसाब से उनको भागीदारी दिया जाए। इस पर मेरा कहना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का विभाजन हुआ धर्म के नाम पर, उनको दूसरा देश मिल गया, वो दूसरे देश में चले जाएं। अगर यहाँ रह रहे हैं तो मैं सरकार से मांग करता हूँ कि उनके वोटिंग राइट को समाप्त कर दिया जाए और वो दूसरे स्तर के नागरिक बन के भारत में रह सके।
बचौल के बयान पर आरजेडी और कांग्रेस ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। वहीं जेडीयू का कहना है कि ऐसे बयान का कोई मतलब नहीं है।
जिनको पाकिस्तान जाना था वो पाकिस्तान चले गए, जो हिंदुस्तान में रह गए वो सारे के सारे हिंदुस्तानी हैं, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान, वो सभी हिंदुस्तानी हैं। और हमारा संविधान दोनों को बराबर वोटिंग राइट का और बराबर यहाँ के देश में रहने का अधिकार दिया है।
इस देश को असली मुद्दों से भटकाने के लिए ये सारी बातें की जा रही हैं। बेरोजगारी चरम पे है, चारों तरफ हाहाकार फैला हुआ है और आरएसएस और आरएसएस की बी टीम इन मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए फिर से एक बार इस देश के विघटन वाली बातें कर रही हैं।
पूरी तरह से हार सामने देखकर बीजेपी के माननीय विधायक बचौल जी का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। इनका इलाज इनकी सदस्यता समाप्त करके करनी चाहिए। ये लगातार उन्माद की राजनीति, विध्वंसकारी राजनीति कर रहे हैं।
हरिभूषण बचौल पहले भी ऐसे बयान दागते रहे हैं जो उन्हें सुर्खियों में लाते रहे हैं और विरोधियों का भी यही कहना है कि बचौल का मकसद भी यही है कि वो चर्चाओं में बने रहें। Bureau report, Zee Media. Bihar में लंबे इंतजार के बाद।